की हुन्दा है अक्षियत रतियादा त्योहार हिंदु तरम्च की है इस दिन दा महत्तव सोना खरीदना क्यों मन्या जान्दा शुब सुन्यार्यां दी हो जान्दिये चान्दी ही चान्दी अक्षियत रतिया एक पवित्तर त्योहार है जिसनु बहुत शुब मन्या जान्दा है तार्मिक मानतामा देनुसार अक्षियत रतियानु हर काम करना चंगा होंदा है शास्त्रा देवेच इस दिन सोना चान्दी अधे कोई वी नमी वस्तु खरीदन दा विशेश महत्तव दस्या गया है इस दिन देवी लक्ष्मी दी पूजा करन दे नाल विशेश लाब मिलता है अधियोना दी किरपा नाल परिवार दे विच खुश हाली दे सुक शान्ती वातिया तार्मिक मानतामा दे अनुसार अक्षियत रतिया दे दिन बौट सारिया प्राचेन कटनावा वाप्रिया इसलेई इसनु बेहद शुब समा मन्या जान्दाए एवी मन्या जान्दाए कि अक्षियत रतिया दे शुब महुरच कीते होए सारे कम सफल होंदेने आस्था दी गाल करिये ता हिंदू तरम दे अनुसार ए मन्या ग्याए कि इस देन पगवान विश्नो दे अफ्तार बर्शु राम जिदा जनम होया सी अक्षियत रतिया दे दिन क्रिशन जी ने युदिश्टर नू अक्षिय पत्तर देता सी जिस विच कदे भी पोजन खतम ने होंदा सी ते युदिश्टर इस पत्तर दे नाल अपने लोडवन्दा नू पोजन दे सान्दू इसलई अक्षियत रतिया दे दिन दान पुन करन दावी विशेश महत्तव मन्या contributor गदाय तरेता युग भी अक्षय तिरतिए देदेद दिन तो ही शुरू हुआ इस शुब दिन दे गंगावी तर्ती दे उतरी बहुत सार यां विशेश्टावाँ दे कारण ही अक्षे तिरतिया दे दिन्नों साल दा सब दो शुब समा मन्या जान्दाए इस शुब दिन दा लाब कि मेंले आ जा सकता है फूजा दी सही विधी किये और जान दिया एतिहास क शीव मन्दर दे मुख पुजारी दो अक्षे तिर्तिया एक अपने में ही अक्षे है, अक्षे का मतलब होता है कि जिस पुन्य का खतम ना होना, जो पुन्य ऐसा है जो कभी खतम नहीं हो सकता है, अक्षे का मतलब होता है, और तिर्तिया का मतलब होता है कि तीन गुना फल की प्राप्ति हो जाना, आज की दिन ही मा मा गंगा का आउत्रन हुआ था अक्षे तिर्तिया के दिन ही मा गंगा का आउत्रन हुआ था इस दिन राजा सगर के साथ हज्जार पुत्र थे साथ हज्जार पुत्रों ने बहुत प्रकार से एक यग्य किया उस यग्य में अस्व को छोड़ा और अस्व को छोड़ने के बाद में अस्व जो है बहुत दूर तक जाता रहा और ऐसा उन्होंने एक चुनवती लिख दिया कि जो कोई इस अस्व को पकड़ेगा और पकड़ने के बाद में हमको मतलब चुनोती देगा वो हमसे युद्ध करेगा तो इस प्रकार से जो है चुनोती देने के चकर में उन्होंने अस्व को छोड़ दिया अस्व पर लिख दिया कि जो इसको पकड़ेगा अब राजा इंद्र घवरा गया गिए इस प्रकार से अगर अस्व छोड़ रहे हैं और अस्व छड़ता चलता कहीं इन लोगों ने अगर प्रित्वी पर बिजय पा लिया तो आकास मंडल में आ जाएंगे और हमारे उपर में बिजय प्राप्त कर ल कपिल महराज के आसरम में जब बांदिये तो वहां पर बांदने के बाद में इंद्र तो वहां से चले गए अब लोगों ने बताया महराज ये तो आपका जो अस्व है कपिल भगवान ने कपिल जो हो बांद रखें जो संत हैं कपिल बांद रखें तो क्या कि आप लोगों इन सब को ग्रोध आया और ग्रोध आने के बाद में, इन सब ने कुठार उठाया और बहुत प्रकार से उनको मारने की चेश्टा किया, तब तक कपिल भगवान के आँखों से ऐसा जुआला निकला, उस जुआला से साथ के साथ हजार पुत्र जो जलकर के भस्म हो गए। चिंता गृष्ट हो जाने के बाद में, उनके भाई बताए, बहिया ऐसा है कि इनकी तो जब तक जो गंगा जी के बीच में इनकी अस्थिया नहीं पड़ेगी, तब तक इनका जो अकल्यान नहीं होगा, संतों ने बताया, महात्माओं ने बताया, कहती इस प्रकार से गंगा जी प्रसंद नहीं होई, गंगा जी आई नहीं प्रत्वी पर, उन्हीं के कुल के राजा दिलीप हुए, दिलीप ने भी बहुत तपश्या किया, लेकिन उनके द्वारा भी नहीं आई, उन्हीं के कुल में राजा भगिरती हुए सज्जनों, कहते हूं उस भगिरती ने बह पर कोई समाल ही नहीं पाएगा, सारब प्रत्वी जो हो पाताल लोक में चली जाएगी, कर नहीं हाराज फिर क्या करें हम, कर जी ऐसा करो, आप भगवान सीव को मनाओ, सीव ही हमारे बेगों को समाल सकते हैं, उन्होंने भगवान सीव की आराधण किया और भगवान भोले ना और उस जटा से जो है एक बाल से जो है उन्हों छोड़ा गौमुक से गंगा जी चलती है आज के दिन ही अक्षे तिर्तिया के दिन ही गंगा का उत्रण हुआ सज्जनों और उसके बाद में गंगा जी जब वहां से चली राजा भगी रती भाग रहे हैं आगे आगे और पीछ तब तक सारे जो पित्र गण एकदम प्रसन हो गए और बोलें लगे है भग्रती जाओ तुम्हारा नाम अजर और अमर हो जाएगा और आज के दिन अच्छे तिर्तिया के दिन जो है महा भारत को बेद ब्याह जी ने लिखा हुआ है बेद ब्याह जी जो रचाइता है उन्ह भगवान विष्णु के छठे अवतार जो प्रसुराम जी है उस प्रसुराम जी का जनम दिन भी आज ही के दिन है आज के दिन भगवान प्रसुराम का छठे अवतार जिस प्रसुराम ने अपने पिता के परम भक्त रहे कहते अपने पिता की बात मानते हुए उन्होंने बो ब्रमण किया, इस परकार से अक्षे तिर्तिया के महत्तों है, बोलिए नारएंड भगवान की जय, आज के दिन जो है भगवान नारएंड के छठे उतार प्रसुराम जी का जनम हुआ है, तो प्रसुराम जी की पूजा होती, भगवान बिश्कनु के रूप में पूजा होती, यदि कोई महुर्त नहीं मिलता है तो हम लोग बोलते हैं आज के दिन जवाब विवावी कर सकते हैं ग्रिय परवेश के लिए कोई महुर्त नहीं है तो ग्रिय परवेश भी किया जा सकता है किसी भी सुब काम को आज के दिन प्रारंब किया जा सकता क्योंकि आज के दिन करने से तीन गुना फल की प्राप्ति हो जाये करती है इसी के नाते इसका नाम क्या है अक्छे तिर्तिया नाम सज्जन आज के दिन भगवान विश्णु की आराधना की जाती है वगवान नारेड ऐसे दे होता है जो पालन करता है उनका दूद से असनान करवा सकते हैं दही से असनान करा सकते हैं सहद से असनान करा सकते हैं सक्कर से असनान करा सकते हैं घी से असनान करा सकते हैं उस परकार असनान करा फिर गंगा जल से उनकी मूर्ती को असनान करा सकते है असनान कराने बाद में बस्तर उनको चढ़ाना चाहिए बस्तर चढ़ाने बाद तिलक लगाना चाहिए तिलक लगाने के बाद में भगवान को मोदक मिश्ठान इस परकार से इन चीजों को जो है भगवान के सामने भोग लगाना चाहिए इस प्रकार से भगवान के पूजा तो देखी आनंत है खोड़ सो उपचार पूजन हुआ करता है 16 प्रकार से पूजन बताया गया लेकिन ये बिधान है इस प्रकार से इस बिधान से भगवान नारेट को प्रसंद किया जाता है इनका पूजन किया जाता है सुन्यारियां दिये दुकाना दे पीड़ लगी रहन दी है ते लोग इस दिन बेहद उचाद नालग सोने दियां चांदी दियां वस्तुआ खरीद देने सर जिस तरह अक्षे तीति हर साल जैसी गल कर लिए किस तरह दी एकसाइटमेंट रेंदी है लोग कानू क्योंकि हर साल लोग की काफी खरीदारी कर दे और इस दिन दा काफी महत्व भी है देखो लोग इस दिन दी बड़ी पारियों डीक कर दे को कि शुब महुरत होंदा है देज लोग सोने चांदी हीरे दे जेवरात लोग खरीदे अपनी पॉकट दे उनसार को कि ए तरीका मनू करीब करीब इस लाइन चाली साल दे मनू होगे चाली साल दो मैं देख़दा आ रहे हैं लोग अज दिन पर दिन उत्ष्यावद रहाचाए सोने दा रेट जो मर जी रहा है चाली साल दो बहुत रेट मैं उपर दो देखे है तो ना दे विच आज भी लोग आने विच ओही करेंजा जो पहला सिखा कि सुने दा सुने दे लिए जिदा तुसी कहा कि लोग सुनना दे जिड़े रेट है गोल दे है वो सिल्वर दे और रेट बदे जा रहे हैं किस तरह लगदा है कि हजे भी लोका दे एक साइट में इसी तरह बिलकुल ओ देखो पहले जमाने ना लो आज सुने दी खरीदारी ज्यादा लोग कर दे है पिछले चाली साल पहला दा पर चकीए दे लोग इना सोने सोना खरीद दे जरूर सन पर लिम्टेड सोना खरीदे दे लोग ग्रेनी भール देश दी हर ग्रेनी गौल पन पज़ाओ घ्राम तो लेकि सो ग्राम सोना दें कट चट गट जड़ा जा सकता है इसलिए उन्यु जड़ा ओं सोनने दी तडिया दना देश देटा जना दांदा सी मिशां और देटा जांदा रहेगा क्योंकि सोना एक ऐसी चीए जड़ा एक वर तुसी खरीद लिया ओटाड़े को लेक अस्यास जड़ी है टाड़ी रखम जड़ी एक किसम दी जोड़ की लड़ी को जोड़ी क्योंकि जे माल लोकिशने पांची हयार तोले दा सोना बना सी आज सतर है यार परी है बतर है यार भी यह रेट होने दा पूरी आल ओबर वर्ड देखो तो कि हर देश जड़ा ओस होने देश पनार जादा उन नहीं हो देश जड़ा काम जाबी देबल बदा इस दिन दा महत्व हैगा सारा दिन मतलब तुसी तक है जिदा किया तुसी चाली साल दा तोड़ा एक्सपीरेंस है इस दिन काफी एकसाइ अधान हो दियो लोग सोना चंदी डामेंट जिल्टरी खरीदनी एक शुब मनते है जिन्दा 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 पौकर्ड लाओं नहीं कर दी है और लोकाँ वास्ते वी है एक किसंदी अपनी पुटी नू बचानवास से लोगें भी सोईदे जलो साड़े पैसे क्योंकि जे दासवी है यार भी या जे रख दे पन्याया रख दे तुसी पाओ तो लबदा नहीं का सोना खरीद के तुसी रख ले आओ टोड़े पैसे जोड़ जन दे या बंदे दे पैसे रुक दे और ना ले लोग बड़े शौंक ना इस डेट दी वेट कर दे जिना साने दर्स्या कि इस दिन दी लोकी वेट कर दे है और जिना साने दर्स्या के काफ़ी लंबा एक्सपीरिंस भी नानु रहा इस पूरी फिल्ड ले विच और लोकार चाга एक्साइटमेंट हो बहएँ सोना जिल्झा आज़ जी ऑप गर recommending 72 कान्तार शार बहतर जड़ा देने है उदे विछ लोकाद एक्साइटमेंट होंदी है शुब मौरत कह सकते हैं कि लोकाद लोकी मान दे हैं पूजा पार्ट कर दे हुए इस काफी जोयलरी जेडी है इस शॉपस ते काफी जेडी खरीदारी कितनी जन्दी है लोकाद भीड जेडी है और देखनों म केमरा मैं गिरोध कुमान नाल मुझे राथी निजेटीन जाओं